सनातन सनातन।
यम is mindset. यम क्या है? माइंड-सेट। सेल्फ कमिटमेंट भी है, माइंड-सेट भी है। यम 5 हैं: पीड़ा ना पहुंचाना, सही को सही कहना, ना चुराना, कामुकता में अनासक्ति का भाव रखना एवं अनावश्यक हक ना जतलाना। ये पतंजलि ने डिफाइन किया हुआ है, तो मैं इनको माइंडसेट कहता हूं। अपन कहते हैं ना यार इसका माइंडसेट कैसा है, भाई इसका माइंडसेट चोरी चकारी वाला तो नहीं है, यही तो बोलते हैं ना अपन। पतंजलि इसी बात को कह रहे हैं। 5 माइंडसेट हैं। एक, किसी को हर्ट ना करना, क्योंकि ये सारा जो योग सूत्र है ना, ये फिजिकल लेवल पर नहीं है, ये सारा मेंटल लेवल पर है। अब आसन फिजिकल लेवल पर नहीं है, वो तो आसन योग में बाद में ऐड हुए, पहले योगासन योग में नहीं थे। जो स्वयं में स्थित करें, क्योंकि सब लोग खेती बाड़ी करते थे, तो जब योग में आते थे तो मसल्स स्टिफ होते थे, उनको ईज आउट करने के लिए आसन हुए, उनको योग के साथ जोड़ दिया गया। ओरिजिनल योग ग्रंथों में आसन नहीं है, पर्टिकुलरली पतंजलि में तो आसन शब्द एक ही बार आता है। पतंजलि कहते हैं ये सभी श्रेणियों, स्थानों, समयों एवं परिस्थितियों में बिना किसी विचार के बने रहने वाले महाव्रत है। महाव्रत मतलब अपन ऐसा नहीं करेंगे। These are the greatest self commitments undented in every class, place and time. Unreasonable obstacles should be cleared by contemplating on the complementary emotions. हानि ना पहुंचाने का भाव गहरे तक बैठ जाने से समीप आने वाला भी बैर भाव छोड़ देता है। अगर आप ये एटीट्यूड अपना लो कि यार मैं किसी को हर्ट नहीं करूंगा, मन, वचन और कर्म के द्वारा मैं किसी को हर्ट नहीं करूंगा, अंदर तक अगर ये बैठ गया ना, तो कोई भी जगत में आपसे बैर भाव नहीं रखे। और जिसको इतना गहरे तक बैठ गया, मैं अक्सर देखता हूं बहुत वाइल्ड पेट्स भी जब मैं कहीं जाता हूं तो वो बहुत काम होकर मेरे पास बैठ जाते हैं। इंटरनल माइंडसेट नहीं है। और मैं उसकी और प्रैक्टिस करता हूं कि क्या यार मैं हर्ट करना चाहता हूं? नहीं। सत्य के गहरे बैठ जाने पर कर्मों के इच्छित फल आधारित हैं। If you practice authenticity in every act, that converts into desired result. Just practicing authenticity, result आ जाते हैं। ना चुराने का भाव स्थिर होने से सभी रत्न उपस्थित हो जाते हैं। मैं चोरी नहीं करूंगा, मैं कॉपी नहीं करूंगा, मैं चोरी नहीं करूंगा। ये अंदर तक बैठ जाए तो you get everything in life. ब्रह्मचार्य, ब्रह्मचर्य का ये नहीं है कि शादी नहीं करूंगा, नहीं नहीं, ब्रह्मचार्य का ऐसा कोई मतलब, क्योंकि पतंजलि फिजिकल बात नहीं कर रहे। तो मेंटल ब्रह्मचार्य क्या होगा? कामुकता में अनासक्ति का भाव। ये नहीं कि हर वक्त दिमाग में बस एक ही खलल दौड़ता रहा, नहीं, वो हटा देने से हट जाता है। ऐसा नहीं है कि वो उसकी practice, mental practice, internal practice होनी चाहिए। अनावश्यक हक ना, if you practice non possessiveness you can find purpose of your life. बिना बात के तुम हक जमाते घूमो, वो हटा देने से पर्पस ऑफ लाइफ सामने आ जाता है, क्योंकि फिर तुम्हें पता चलने लगता है क्या है जो मुझे ड्राइव कर रहा है।
सनातन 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 सनातन।